तो चीज़े हैं, सुनलो अब, एक इस्त्री की मर्यादा के उपर हाथ रखा गया, इस्त्री का निरादर किया गया, इस्त्री की तोहीन की गई, और अगर ये सिद्ध होता है और ये बात सची है, तो जिसने किया है उसको उस अपरात का दंड मिलना चाहिए, ठीक है, वो नान पाटे कर हों, या अनु कपूर हों, या सोहिल तातारी हों, या नरेंदर मोदी हों, इस्त्री का अपमान, इस्त्री की अस्मिता के साथ खिलवार बिल्कुल बरदाश्ट नहीं किया जाएगा, परंतु, आप प्रूव लाईए, और जिसको दंड देना है वो दंड दीजे, बगेर प्रूव के, आप किसी भी व्यक्ति के उपर अगर सिर्फ लांचन लगाती हैं, तो लांचन लगाने के साथ साथ इतने सारे प्रश्ण सामने आ गए हैं, उसका जवाब दे दिजे, जवाब ये पूछा जा रहा है, आज आज अमारे महराश्ट के ग्रह मंत्रियों बहुत अच्छी बात की, आप पुलिस में रिपोर्ट लिखाईए न, आप मीडिया के सामने क्यों ट्राइल कर रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि कहीं आपके इंटेंशन के उपर मुझे शक होने लगता है, बहुत अच्छी बात की, लॉजिक की बात करो, हम किसी के ना फे इवर में हैं, न किसी के अगेंस्ट हैं, हम तो सत्य के साथ हैं, आप प्रूफ कर दीजे, हो जाएगा काम, हमारा आज तो हमारे सरवोच नैले के माननी है, आदर्नी है, गोगोई साब हमारे चीफ जस्टिसों से पहले नियाई मूर्ती शिरी दीपक मिश्रा जी है, अरे य खावाजे हैं, भारत वर्श की भूमी पे रह के भारत, हिंदुस्तान, मुर्दाबाद के नारे लगाते हैं, हिंदुस्तान गंदा देश है, मुर्दाबाद के नारे जैनियू चे अंदर लगते चाहिता है, उससे बड़ा अरा जमोरियत आपको डिमाकरीज था चाहिता, नहरू से भी एक बार जब नहरू जी बात करते थे गरीबी की हटाएंगे, आजादी आएगी, अपना राज होगा, बहुत फेमस किसा है, एक बुढ़िया नहरू जी के पास आई, और बुढ़िया ने कर्टिसाइज करना शुरू कर दिया नहरू को, ये क्या है, ये कौन सा आजे गोड़े चले गए, अब हमारे कुछ सुंता नहीं है, हमारी गरीबी कर जाएगी, कौन सा सुरा जाया है, क्या प्रजैतनत्र की बात कर रहा है, तो नहरू जी ने का माई, इससे बड़ा प्रजैतनत्र और क्या हो सकता है, कि तू भारत के स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधान मंत्री को सब के सामने गाली देरियों में सुन रहा हूँ इससे बड़ा प्रजातंत्र क्या हो सकता है बहुत अच्छा देश है यार हमारा ठीक है इतने बड़े देश के अंदर इतनी समस्याओं के साथ जूजना जहां कितनी तरह के धर्म है जाती है संपरदाय है भाशा है अंचल है किसी के नाम पर एक नहीं हो पा रहे है तो भारत माता के नाम पर एक हो जाओ यार तिरंगे के नाम पर एक हो जाओ आप तिरंगा का अपमान करते हैं बीट राउन लोगों को जो तिरंगे का और राश्टिगान का अफमान करते हैं, जो इस तरी की स्तमिता से खेलते हैं, अगर प्रूफ हो जाए तो, अदर कर दो, फासी चला दो, अब तो फासी आ गई है न, सीधा क्लियर बात है, लेकिन मुझसे ये सुनवाना कि तनूश्री दत्ता गलत है, कि नाना पाटे कर गलत है, बगएर सक्ति को जाने हुए, किसी को भी नातों में गलत बोरूँगा न सही बोलूँगा, क्लियर है? सुझे सार, लेकिन कि दस साल बाद आना ये भी गलत लगता है, गईना गई, सर, हमारे ग्रहमंत्री कह रहे हैं कि आपने पुलिस में रिपोर्ट कर नहीं लगवाई? येस, हमारा एक और कलीक सार जूनियर था, उसका करियर बरबाद हो गया, सर, उस लड़की ने जाके पुलिस में रिपोर्ट लिखवाई, उसका रेप का वो पूरा बेडिकल टेस्ट हो, उस बचारे का करियर बरबाद हो गया, शायद नहीं आपने लिपोर्ट लिखवाई, आप दस साल के बाद तो फिर प्रशन उठने खड़े होते हैं, नाना पाटे करके भी सपपोर्ड में कुछ लोग हो, औरे मैंने नाना पाटे करके साथ काम किया, बलके मेरी लाइफ की जो पहली फिल्म मैंने डारेक्ट और प्रोड्यूस की, उसका मेन हीरो तो नाना पाटे करटा, लेकिन मैं इतना बता सकता हूँ, उस टाइम के उपर 65 लाख रुपे लेता था, लेकिन फिल्म का सब्जेक्ट देखने के बाद, फिल्म की स्क्रिट पढ़ने के लाद, नाना पाटे करने, मेरी फिल्म 21,000 रुपे में की थी, मैं तो प्रतक्षिदर्शी कवा हूँ, महाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, प्रशन उठ रहे हैं, मैं ये बिल्कुल नहीं कहरा, कि मैं तनुश्री के साथ नहीं हूँ, नहीं, मैं हर उस तरी के साथ हूँ, जिसकी असमिता के साथ खेलवाड किया गया है, वो तनुश्री हो, कि राखी सावन्त हो, मुझे कोई फरक नहीं परता है,